मैं आपको बताना चाहूंगा कि इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर गुजरात के द्वारा गुजरात राज्य में जो असेंबली के चुनाव हुए, उनकी काउंटिंग के लिए पूरी व्यवस्था और सुरक्षा व्यवस्था अच्छी तरह से बनाई गई है। evm के बारे में जो प्रश्न कुछ लोगों ने उठाए हैं, उसका उत्तर हमने अ, मीडिया में भी दिया है और मैं आपको कहना चाहूंगा कि evm जिनके द्वारा वोटिंग होता है, evm और वीवीपैट, उसके अंदर वीवीपैट की व्यवस्था सभी पचास हजार दो सौ पचास पोलिंग स्टेशन में करी गई थी, जिसमें गुजरात के दरेक वोटर ने जिसको वोट दिया था उसको वो अपनी आंखों से देख सकता था, ऐसी व्यवस्था वीवीपैट में है। इसलिए evm के द्वारा जो वोटिंग के बारे में जो अ, मुद्दे उठाए जा रहे हैं वो ठीक नहीं है और I can assure you, और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि evm को टेम्परिंग नहीं हो सकता है। ये हमने पूरे विश्वास के साथ मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं।